नमस्कार, फाइटर समाचार में आपका स्वागत है। पेश आज 27 जनवरी शाम सात बजे राजस्थान की खास खबरें। राजस्थान में अब सर्दी का पीक लगभग खत्म हो गया है। आज से राज्य में दिन और रात के तापमान में बढ़ोतरी शुरू हो गई है। फरवरी के पहले सप्ताह में सुबह शाम सर्दी, जबकि दिन में गर्मी का एहसास होने लगेगा। मौसम केंद्र नई दिल्ली से जारी फोरकास्ट में फरवरी के पहले सप्ताह से तापमान सामान्य से ऊपर आने की संभावना जताई है। प्रदेश में मौसम की स्थिति देखें तो उत्तर भारत में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के आने से सर्दी से हल्की राहत मिलनी शुरू हो गई। जयपुर, उदयपुर, बाड़मेर, गंगानगर सहित कई शहरों में तापमान में मामूली बढ़ोतरी हुई। इसके साथ ही कोहरे और कोल्ड डे की स्थिति से भी थोड़ी राहत रही। मौसम केंद्र नई दिल्ली से जारी पंद्रह दिन के फोरकास्ट के मुताबिक राजस्थान में दो से तीन फरवरी से तापमान सामान्य से ऊपर आने लगेंगे। कोल्ड डे की स्थिति खत्म होगी। इसके अलावा राज्य में आठ फरवरी तक बारिश की कोई संभावना नहीं है। कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंह डोटासरा ने बीजेपी और केंद्र सरकार पर निशाना साधा है। डोटासरा ने कहा है कि राजस्थान में जब से बीजेपी की नई सरकार बनी है, कोई काम ही नहीं कर पा रही है। सरकार बीजेपी के अंतर्कलह का शिकार होकर रह गई है। कोर्ट में पैरवी के लिए नए सरकारी वकील नियुक्त हुए, नए मंत्रियों के यहाँ अफसर कर्मचारी लगे हैं। डोटासरा जयपुर में प्रदेश कांग्रेस मुख्यालय में मीडिया से बातचीत कर रहे थे। उन्होंने कहा, इस सरकार ने सारे काम रोक दिए हैं। पंचायत स्तर से लेकर नगर पालिका और विभागों तक कोई काम नहीं हो रहे हैं। जनता ने इन्हें काम करने के लिए जनादेश दिया था, लेकिन यह पर्ची सरकार बनकर रह गई है। डोटासरा ने कहा, हम सब लोग जनता के बीच जाएंगे और जनता से कहेंगे कि केंद्र की तानाशाह सरकार को उखाड़ फेंकने में सहयोग करें। एक फरवरी से कांग्रेस पार्टी के नेता पूरे राजस्थान में भ्रमण करेंगे और लोगों को जागरूक करेंगे। उदयपुर में एक नाबालिग युवक की हत्या का मामला सामने आया है। बदमाशों ने रोहिन पर वार कर गंभीर घायल कर दिया। लोगों की मदद से उसे एमबी हॉस्पिटल पहुंचाया, जहां डॉक्टरों ने उसे मृत घोषित कर दिया। घटना सूरजपोल थाना क्षेत्र के धोली बाबड़ी की है, जब मृतक रोहिन खान पर पटेल सर्कल निवासी दो भाई साबिर और अयान ने पुरानी रंजिश के चलते वार कर हत्या कर दी। घटना के बाद सूरजपोल थाना police DSP Shipra Rajawat, DSP Chandmal Singaria, Pratapnagar थाना अधिकारी हिमांशु सिंह राजावत जाब्ते के साथ मौके पर पहुंचे। मृतक के ताऊ बाबू खान ने बताया कि करीब एक हफ्ते पहले भी इन्हें दोनों आरोपियों ने उसके बड़े भाई नावेद पर हमला किया था। फिलहाल पुलिस दोनों आरोपियों को पकड़ने की तलाश में जुटी है। पाली जिले में शादी के नाम पर तेरह लाख की धोखाधड़ी का मामला सामने आया है। पीड़ित पति ने इस्तगासे के जरिए मामला दर्ज करवाया। सुमेरपुर थाना एसएचओ लक्ष्मण सिंह ने बताया कि जालोर के आहोर निवासी पैंतीस वर्षीय दिलीप सिंह ने दी रिपोर्ट में बताया कि जनवरी दो हज़ार उन्नीस में सुमेरपुर के नेत्रा निवासी मोहन सिंह ने अपनी बेटी पच्चीस वर्षीय नर्मदा की शादी का प्रस्ताव रखा।
शादी के लिए तेरह लाख मांगे। पंद्रह दिन बाद मोहन सिंह ने नर्मदा को देखने बुलाया। लड़की पसंद आने पर 12 मई 2019 को शादी तय हो गई। शादी में नर्मदा के पिता को तेरह लाख रुपए दिए। 16 मई को मोहन सिंह सामाजिक रीति रिवाज से नर्मदा को पीहर ले गया और वापस आने के बाद नर्मदा छोटी छोटी बात पर झगड़ा करने लगी। मई 2019 के अंत में बिना बताए पीहर चली गई और वापस नहीं आई। कोरोना का बहाना बनाकर वर्ष 2022 तक पीहर में रही। अब वापस आने के लिए पांच लाख रुपए और मांगे हैं। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा द्वारा सत्र 2023-24 के लिए राजस्थान के सभी राजकीय और मान्यता प्राप्त अराजकीय महाविद्यालय विश्वविद्यालय में अध्ययनरत छात्र छात्राओं से छात्रवृत्ति के लिए ऑफलाइन आवेदन पत्र आमंत्रित किए गए हैं। इस संदर्भ में आवेदन पत्र उनतीस जनवरी से उनतीस फरवरी शाम पाँच बजे तक महाविद्यालय में प्राप्त किए जाएंगे। आयुक्तालय कॉलेज शिक्षा राजस्थान जयपुर में संस्था प्रधान से आवेदन पत्र मैं सॉफ्ट कॉपी उनतीस जनवरी से ग्यारह मार्च शाम पाँच बजे तक प्राप्त किए जा सकेंगे। छात्रवृत्तियों से संबंधित नियम शर्तों की पूर्ण जानकारी एवं आवेदन फॉर्म विभाग की website H T E dot Rajasthan dot G O V dot in पर उपलब्ध है। संबंधित छात्र छात्रा महाविद्यालय अभिभावक आवेदन फॉर्म विभागीय वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। विधानसभा में प्रतिपक्ष के नेता टीकाराम जूली ने कहा है कि हाँ, उन पर भंवर जितेंद्र सिंह का हाथ है। भंवर जितेंद्र पर राहुल गांधी का हाथ है, लेकिन इसकी गलत व्याख्या नहीं होनी चाहिए। मैंने जिला अध्यक्ष व तीन बार विधायक रहते हुए अच्छा काम किया। जो पार्टी ने जिम्मेदारी दी उसे पूरा किया। अब पार्टी ने नेता प्रतिपक्ष बनाया है। अब मैं नेता प्रतिपक्ष के रूप में जनता के काम करके दिखाऊंगा। प्रदेश के मुद्दे राजस्थान की विधानसभा में जमकर उठाएंगे। अलवर में बीजेपी के नेता पर सरोगेसी के आरोप के मामले में कहा कि इस मामले को उठाएंगे, यह गंभीर मामला है। बीजेपी के नेता व पुलिस इसे दबाने में लगी है। भंवर जितेंद्र सिंह को आला कमान ने चुनाव लड़वाया तो लड़ेंगे, पहले भी लड़ा है। टीकाराम जूली ने मीडिया से कहा कि बीजेपी में बिल्कुल नए व्यक्ति को मुख्यमंत्री बनाया है, जो कभी सत्ता का हिस्सा नहीं रहा। वहां तो पर्ची की सरकार बनी है, इससे नुकसान जनता को होगा। जयपुर में दसवीं क्लास की छात्रा से रेप का मामला सामने आया है। घर से नाबालिग पीड़िता को परिचित किडनैप कर ले गया, गहने कैश भी चोरी कर साथ ले गया। नाबालिग के पिता ने कानोता थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि उनकी चौदह साल की बेटी दसवीं क्लास में पढ़ती है। आरोप है कि उनतीस नवंबर को उनकी नाबालिग बेटी को बहलाकर दौसा निवासी उन्नीस वर्षीय महेंद्र प्रजापत भगा ले गया। पुलिस ने नाबालिग बेटी की तलाश कर उसे मथुरा से ढूंढ निकाला। कानोता थाने लाकर बयान दर्ज कर परिजनों को सौंप दिया। पिछले दिनों आरोपी महेंद्र चार पांच साथियों के साथ आया, घर में घुसकर नाबालिग बेटी का किडनैप कर ले गया। नाबालिग बेटी को उठाकर ले जाते समय सोने चांदी के गहने और करीब पचास हजार रुपये कैश भी चोरी कर ले गया। किडनैप कर नाबालिग बेटी से रेप किया। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
पाली जिले में पिता के निधन के बाद जब परिवार आर्थिक तंगी से गुजर रहा था तो एक परिचित ने मकान पर लोन दिलाने की बात कही। विश्वास में लेकर मकान की पावर ऑफ अटॉर्नी खुद के नाम करवाकर फर्जी कागजों से मकान का बेचाननामा बना दिया। सुमेरपुर थाने में वीर दुर्गादास कॉलोनी निवासी महेंद्र सुथार ने सुमेरपुर निवासी हीरालाल और सुरेश सुथार के खिलाफ दी रिपोर्ट में बताया कि मेरे पिता प्रेमराज ने 2019 में सुमेरपुर में आवासीय योजना वीर दुर्गादास नगर पार्ट ए में छगनलाल से प्लॉट खरीदा था। 10 जनवरी 2020 को पिता के निधन के बाद आर्थिक तंगी हो गई तो आरोपी हीरालाल ने मकान पर लोन दिलाने का आश्वासन दिया। विश्वास में लेकर पावर ऑफ अटॉर्नी खुद के नाम करवाकर फर्जी कागजात बनाकर मकान का बेचाननामा 6 अप्रैल 2021 को सुरेश कुमार के नाम कर दिया। महेंद्र ने आरोपियों से कागजात मांगे लेकिन आरोपी नहीं माने। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। बाड़मेर जिले के चौहटन और धनाऊ पुलिस ने मादक पदार्थ के खिलाफ संयुक्त कार्रवाई करते हुए पांच आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनके कब्जे से 7 ग्राम 960 मिलीग्राम ड्रग्स बरामद की। वहीं एक स्कॉर्पियो गाड़ी व एक बाइक को जब्त की है। इसके अनुमानित कीमत 1.50 लाख रुपए आंकी गई है। पांच आरोपी स्मैक की खरीद फरोख्त कर रहे थे। जिले में संभवतः ऐसी कार्रवाई पहली बार हुई है। गिरफ्तार आरोपियों में एक सरकारी टीचर है। पुलिस के अनुसार धनाऊ थाना अधिकारी को सूचना मिली कि डुगराराम निवासी कापराऊ व चार अन्य व्यक्ति कापराऊ गांव के पास ड्रग्स खरीदने व बेचने वाले हैं। धनाऊ और चौहटन पुलिस ने संयुक्त रूप से दबिश देकर मादक पदार्थ स्मैक बेचते हुए डुंगराराम निवासी कापराऊ समेत पांच जनों को दस्तयाब कर गिरफ्तार कर लिया। गिरफ्तार आरोपियों में अब्दुल हादी निवासी कोंदरा गांव सरकारी टीचर है। दौसा जिले के पापड़दा थाना पुलिस ने नाबालिग को बहला फुसलाकर शादी का झांसा देकर अपहरण व दुष्कर्म के मामले में कार्रवाई करते हुए एक आरोपी को गिरफ्तार किया है। पीड़िता के पिता ने 19 जनवरी को थाने में दी रिपोर्ट में बताया कि 17 जनवरी को 11वीं कक्षा में पढ़ने वाली उसकी नाबालिग बेटी रात को खाना खाकर पढ़ने के लिए कमरे में गई थी। अगले दिन सुबह कमरे में नहीं मिली। पीड़ित ने अंदेशा जताया कि उसकी बेटी को रामावतार व हंसराज मीना निवासी खंडेवल फुसलाकर कहीं ले गए। पुलिस ने तकनीकी सहायता व मोबाइल लोकेशन के आधार पर पीड़िता तथा आरोपी को बिहार के पूर्णिया जिले से दस्तयाब कर लिया। पीड़िता ने बताया कि रामावतार मीना शादी का झांसा देकर भगा ले गया और जबरन दुष्कर्म किया। पुलिस ने आरोपी रामावतार मीना निवासी पिपलिया वाली ठाणी तन खंडेवल को गिरफ्तार किया है।